हेलो फ्रेंड, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का हमारे Youtube Channel में स्वागत है। साथियों, आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि यदि आप UPRTOU prayagraj university से आप MA Home Science से कर रहे हैं तो MA Home Science में आपके कितने पेपर होते हैं और उसके फर्स्ट सेमेस्टर का सिलेबस क्या है, उसकी पूरी विस्तृत जानकारी साथियों हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं। साथियों देखिए, यहाँ पे सबसे पहले आपको ऊपर लिखा हुआ मिलेगा, ठीक है, choice based credit structure for semester base post graduation home science programme, ठीक है। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है, यहाँ पे सबसे पहले आपका लिखा हुआ फर्स्ट सेमेस्टर, उसके बाद यहाँ पे देखिए सेकंड सेमेस्टर है, इसके बाद आपका थर्ड सेमेस्टर है और इसके बाद लास्ट में आपका दिया है फोर्थ सेमेस्टर। तो टोटल आपके जो सेमेस्टर होते हैं वो चार सेमेस्टर होते हैं, ठीक है। और एक सेमेस्टर में साथियों जो आपका पेपर होता है, एक सेमेस्टर में आपके तीन पेपर होते हैं, ठीक है। यानी कि पहला पेपर आपका दिया है, ये दूसरा पेपर और ये आपका तीसरा पेपर दिया है, ठीक है। तो इसी प्रकार से आप जान लीजिए, फर्स्ट सेमेस्टर देखिए पहला पेपर दिया है, यहाँ पे देखिए सामने आपका सब्जेक्ट लिखा हुआ आप यहाँ पे देख सकते हैं, कौन कौन सा आपका सब्जेक्ट है ये भी आप देख सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए आपका फर्स्ट करके लिखा हुआ है, यहाँ पे सबसे पहला जो आपका यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट दिया हुआ है, ठीक है, टेक्सटाइल एंड क्लोथिंग यहाँ पे लिखा हुआ है सबसे पहला। फिर दूसरा देखिए आपका सब्जेक्ट यहाँ पे दिया है ह्यूमन डेवलपमेंट, ये आपका दूसरा सब्जेक्ट है। इसके बाद आप नीचे आएंगे, नीचे साथियों आप आएंगे तो यहाँ देखिए आपका तीसरा सब्जेक्ट लिखा हुआ मिलेगा फूड साइंस। यहाँ पे चौथा आपका सब्जेक्ट लिखा हुआ मिलेगा प्रैक्टिकल रिलेटेड, ठीक है, यहाँ पे प्रैक्टिकल रिलेटेड आपका सब्जेक्ट है। टोटल आपके चार सब्जेक्ट यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। और एक सेमेस्टर में आपके तीन पेपर होंगे, भी आप ध्यान रखेंगे कि एक सेमेस्टर में आपके कितने पेपर होंगे, तीन पेपर होंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए पूरा स्ट्रक्चर दिया गया है और यदि आपको ये स्ट्रक्चर नहीं समझ में आएगा तो हम इसकी पीडीएफ फाइल जो है अपने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर देंगे, वहाँ से आप इसकी पीडीएफ फाइल को भी प्रिंट करके निकाल सकते हैं और अपने खुद पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे कौन-कौन से सब्जेक्ट MA Home Science में दिया गया है, ठीक है, और कौन-कौन से कंपलसरी पेपर हैं और कितने सेमेस्टर हैं, इस सारी डिटेल आपको वहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो अब हम चलते हैं, यहाँ पे पेपर हो गया, पेपर की बात हो गई, ठीक है। अब पेपर के बाद साथियों अब हम नीचे आ जाएंगे। नीचे देखिए जब हम आएंगे तो नीचे अब हमारा आएगा सिलेबस। सबसे पहला जो पहला पेपर आपका दिया है, फर्स्ट सेमेस्टर का जो पहला पेपर आपका है टेक्सटाइल एंड क्लोथिंग, ये आपका पहला पेपर है। और ब्लॉक वन में टेक्सटाइल जो फाइबर्स हैं इनके बारे में आपको अध्ययन करना है। यहाँ पे देखिए आपको यूनिट वन में आपको यहाँ पे इंट्रोडक्शन टू टेक्सटाइल यानी आपको परिचय पढ़ना है, टेक्सटाइल का परिचय आपको पढ़ना है। यूनिट टू में देखिए natural and man made fibre के बारे में आपको अध्ययन करना है और क्या क्या आपको अध्ययन करना है। देखिए यहाँ पे कॉटन सब लाइन दिया है, वुड दिया है, मैन्युफैक्चरिंग वुड दिया है, सिल्क दिया है, ठीक है।
रेयन दिया है, ये सब देखिए नायलॉन दिया है, ये सब एक एक करके आपको पूरी विस्तृत जानकारी इसका आपको क्या करना है, अध्ययन करना है, ठीक है। फिर यूनिट थ्री में आपको क्या पढ़ना है, यूनिट थ्री में देखिए आपको दिया fibre identification and chemical aspect of textile. फिर ब्लॉक टू में देखिए आपका आ जाएगा फाइबर, ठीक है, कंस्ट्रक्शन मेथड। इसमें आपको यूनिट फोर में स्प्रिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग और यार्न। यूनिट फाइव में आपको जो फैब्रिक कंस्ट्रक्शन मेथड है वो आपको देखिए पढ़ना है। और इसमें क्या क्या आपको पढ़ना है, देखिए यहाँ पे इंट्रोडक्शन पढ़ना है, type of fabric construction method आपको पढ़ना है, इसेंशियल पार्ट ऑफ लूम पढ़ना है, प्रोसेस ऑफ वीविंग पढ़ना है, ठीक है, काइंड ऑफ वीव पढ़ना है। ये सब देखिए आपको एक एक करके यहाँ पे दिया गया है, तो इसको आप एक एक करके क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। फिर आपका देखिए ब्लॉक थ्री आता है, इसमें आपको ornamentation of textile, unit six में आपको टेक्सटाइल फिनिशर के बारे में आपको पढ़ना है, यूनिट सेवन में आपको फिनिशिंग विथ कलर के बारे में आपको पढ़ना है, यूनिट एट में आपको care and storage of clothing के बारे में आपको अध्ययन करना है, ठीक है। फिर और भी आप नीचे आ जाएंगे, नीचे देखिए यूनिट नाइन में आपको रेडीमेड गारमेंट्स के बारे में आपको पढ़ना है, ब्लॉक फोर आपका आ जाएगा, इसमें आपको लॉन्ड्री डो साइंस दिया है। यूनिट टेन में आपको स्टेन रिमूवल के बारे में पढ़ना है। यूनिट इलेवन में आपको material and equipments use in laundry के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट ट्वेल्व में आपको देखिए, ठीक है, क्लीनिंग मटेरियल फॉर लॉन्ड्री के बारे में आपको अध्ययन करना है। इसके बाद देखिए यूनिट थर्टी में आपको brush and other regions for laundry के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट फोर्टी में आपको लॉन्ड्री ऑफ स्पेशल फाइबर्स के बारे में आपको अध्ययन करना है। ये आपका फर्स्ट सेमेस्टर का पहला पेपर है। उसके बाद फर्स्ट सेमेस्टर का आपका जो दूसरा पेपर है साथियों, देखिए जो, जो आपका दूसरा पेपर है ह्यूमन डेवलपमेंट, इसमें आपको सबसे पहले ब्लॉक वन आ जाएगा, यानी जिसे हम खंड वन बोलते हैं। इसमें इंट्रोडक्शन टू ह्यूमन डेवलपमेंट के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट वन में आपको देखिए concept of human growth and development दिया है। यूनिट टू में आपको देखिए, ठीक है, biological base of development. Unit three में आपको method to S D human development के बारे में आपको अध्ययन करना है। इसमें क्या क्या आपको पढ़ना है देखिए कि करके यहाँ पे दिया गया है। और इसके बाद भी यदि आपको समझ में नहीं आता है साथियों तो इसकी पीडीएफ फाइल आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाके इसकी पीडीएफ फाइल को भी प्रिंट कर सकते हैं, निकाल सकते हैं और प्रिंट करके आप इस सिलेबस के अनुसार अपनी तैयारी को मजबूत बना सकते हैं। इसके बाद देखिए यूनिट फोर में आपको दिया method to S D human development second दिया है। यूनिट फाइव में आपको method to S D human development third दिया है। फिर ब्लॉक टू में देखिए थ्योरी ऑफ ह्यूमन डेवलपमेंट दिया है। यूनिट सिक्स में आपको थ्योरिकल, ठीक है, पर्सपेक्टिव फर्स्ट दिया है। यूनिट सेवन में आपको थ्योरिकल पर्सपेक्टिकल सेकंड दिया है। यूनिट एट में आपको थ्योरिकल पर्सपेक्टिव थर्ड आपको पढ़ना है। ये सब आपको देखिए दिया है। उसके बाद देखिए आपका आ जाएगा यूनिट एट में भी दिया है आपको। यूनिट ब्लॉक टू में आपका स्टेज ऑफ डेवलपमेंट फर्स्ट के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट नाइन में आपको पेरेंटल डेवलपमेंट के बारे में, यूनिट टेन में आपको केयर ऑफ दी नियोनेट के बारे में, यूनिट इलेवन में आपको इन्फेंसी के बारे में आपको अध्ययन करना है। ठीक है, यूनिट ट्वेल्व में आपको यहाँ पे देखिए आपको प्यूबर्टी एंड एडोलेसेंस के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट थर्टी में आपको एडल्ट, ठीक है, हुड के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट फोर्टी में आपको ओल्ड एज के बारे में पढ़ना है। ब्लॉक फोर में आपको स्टेज ऑफ डेवलपमेंट चाइल्डहुड के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट थर्टी में आपको चाइल्डहुड यानी ईयरली एंड लेट के बारे में आपको पढ़ना है। ये सब आपको अध्ययन करना है। फिर आपका आ जाएगा साथियों यूनिट सिक्सटीन, इसमें आपको देखें प्रोग्राम फॉर चिल्ड्रन के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट सेवनटीन में आपको play activity and material for physical and motor development के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट एटीन में आपको प्ले एक्टिविटीज फॉर डेवलप, ठीक है, डेवलपिंग जो कम्युनिकेशन है इसके बारे में आपको अध्ययन करना है। फिर साथियों आपका आ जाएगा ब्लॉक फाइव, ठीक है, ब्लॉक फाइव में देखिए वुमेन्स एच डी के बारे में आपको पढ़ना है, वुमेन इन्वॉल्वमेंट, ठीक है, एम्पावरमेंट्स के बारे में आपको पढ़ना है। Problem and issue related to women के बारे में आपको अध्ययन करना है, चाइल्ड मैरिज, फीमेल, हाँ ठीक है, यहाँ देखिए ये सब सारा के लिए एक एक करके आपको दिया गया है। इस सब के बारे में आपको एक एक करके अध्ययन करना है। फिर साथियों आपका देखिए फर्स्ट सेमेस्टर का आ जाएगा आखिरी paper, MA home science first semester का फर्स्ट सेमेस्टर का साथियों आपका लास्ट पेपर आ जाएगा फूड साइंस। इसमें आपको सबसे पहले ब्लॉक वन में फूड साइंस जनरल इंट्रोडक्शन आपको पढ़ना है। यूनिट वन में आपको इंट्रोडक्शन टू फूड साइंस के बारे में, यूनिट टू में आपको physical and chemical properties of various food के बारे में, ब्लॉक टू में फूड ग्रुप फर्स्ट आपको पढ़ना है, इसमें आपको फूड ग्रुप्स, ठीक है, सीरियल एंड पल्स के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट फोर में आपको मिल्क एंड मिल्क प्रोडक्ट्स के बारे में आपको अध्ययन करना है। फिर साथियों आपका यूनिट देखिए फाइव आपका इसमें egg, meat, fish and poultry के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट सिक्स में आपको वेजिटेबल फूड्स एंड बेवरेंस के बारे में आपको पढ़ना है। ब्लॉक थ्री में फूड ग्रुप सेकंड आपको पढ़ना है।
इसके बाद देखिए यूनिट सेवन जो आपका आ जाएगा, इसमें आपको old seed spice and herbs के बारे में आपको पढ़ना है। यूनिट एट में आपको देखिए शुगर एंड इट्स प्रोडक्ट्स के बारे में पढ़ना है। यूनिट नाइन में आपको फैट्स एंड ऑयल्स के बारे में आपको पढ़ना है। ब्लॉक फोर में आपको फूड क्वालिटी एनालिसिस के बारे में देखिए अध्ययन करना है, जैसे improve, improvement of food standards के बारे में। यूनिट इलेवन में आपको देखिए हजर्ड टू फूड प्रोडक्ट्स के बारे में आपको अध्ययन करना है। फिर यूनिट ट्वेल्व आपका आ जाएगा, यहाँ पे देखिए यूनिट ट्वेल्व में आपको सेंसरी एनालिसिस के बारे में आपको अध्ययन करना है। फिर अगला आपका आ जाएगा यूनिट थर्टीन, इसमें आपको देखिए एंजाइम्स एंड फूड एडिटिव के बारे में। यूनिट फोर्टीन में आपको कुकिंग ऑफ फूड के बारे में अध्ययन करना है, ठीक है। तो इतना आपको साथियों केवल यदि एम ए आप करें, MA Home Science का जो फर्स्ट सेमेस्टर है उसके अंतर्गत इस सब आपको अध्ययन करना है, पढ़ना है। और साथियों यदि आपको हमारी यह छोटी सी इन्फॉर्मेशन, छोटी सी जानकारी आपको अच्छी लगी तो आप हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और साथियों यदि आपके मन में और भी कोई डाउट रह गया है और यदि आपको MA Home Science का पीडीएफ फाइल चाहिए तो हम अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे देंगे, वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जाके इसकी पीडीएफ फाइल को भी प्राप्त कर सकते हैं। वहाँ पे आपको जो होम MA Home Science का जो फर्स्ट सेमेस्टर है, सेकंड सेमेस्टर, थर्ड और फोर्थ सेमेस्टर, चारों सेमेस्टर का आपको यहाँ पे जो है सिलेबस जो है मिल जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतने साथियों, नमस्कार, जय हिंद।